नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग अइडियाज में आप सभी का स्वागत है। इसमारी भिंडी के फसल में केसे आता है और इसको रोकने का क्या-क्या तरीका है और दबाई के बारे में complete information पाने के लिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें अक्सर आप लोगोंने भिंडी के फसल में इस तरह के पोधे देखे होंगे ये पोधा कुछ दिन पहले हरा भरा था लेकिन येलो भेन मोजाइक भायरस डिजीज के चलते इस पोधे का हालत ऐसा हो गया है भिंडी के फसल में ये एक भायराल इंफेक्शन है यानि कि यहाँ एक भायरस से संक्रमित बीमारी है समय से पहले अगर आप इसका सही इलाज नहीं करते हैं तो ये दिरे-दिरे करके पूरे खेद में फैल जाता है और पूरा का पूरा फसल बरबाद हो जाता है आप लोग इस बीमारी के सिम्टम अच्छे से देख पा रहे होंगे जैसे कि इसका नाम येलो भेन मोजाइक भायरस है इस बीमारी से ग्रसित पोधे के पत्यां के सीरा यानि की भेंस पीले रंके हो जाते है फसल में जैसे ये बीमारी का एटेक होता है तो पोधे का बढ़ प्रड़ार रुख जाता है उपर के पत्यां छोटे छोटे हो जाते हैं फूल आना बंध हो जाता है इसमें लगने वाले फल भी छोटे हो जाते हैं और पीले-पीले रंके दिखाई देते हैं इसका फल आप जैसे देख रहे होंगे कि बिल्कुल रभ हो चुका है ये आप खाने लाइक नहीं है आसान भासा में कहा जाए तो जिस पोधे में ये बीमारी लग जाता है वो पोधा पूरी तरह से नश्ट हो जाता है और उसमें आने वाला प्रडक्शन भी रुख जाता है अब समझते हैं कि भिंडी के फसल में येलो भेन मोजाइक भाइरस का ये बीमा संक्रमित कई तरह के बीमारियों का प्रोकॉप दिखाई देता है जैसे लिपकल भाइरस, मोजाइक भाइरस, टपसो भाइरस और इन सब बीमारियों को फैलाने का काम एफीट, जसीट, थ्रीप्स, वाइट फ्लाय जैसे सौकिंग इंसेक्ट करते हैं बिलकुल उसी तरह भ ये घातक होते हैं क्योंकि जिस पोधे में इस बीमारी का एटेक हो जाता है उसी पोधे को रीकवर करने का अभी तक कोई उपाय नहीं है लेकिन जैसे ये वाइरस जनित बीमारी का सिम्टम हमारे फसल में दिखाई देता है उसी समय या फिर जितना जल्दी हो सके अगर सही दवायों का छिड़काप किया जाए तो इन बीमारी को फसल में संक्रमित होने से हम आसानी से बचा सकते हैं ये लो भेन मोजाइक भायरस बीमारी फसल में सफेद मक्यों के बज़े से ही फैलता है फसल में सफेद मक्यों का नियंतरन करने से इस बीमारी के संक्रमन को आसानी से रोका जा सकता है सफेद मक्यों को नियंतरण करने के लिए बाजार में आपको काफी सारे केमिकाल या फिर अर्गानिक इंसेक्टिसाइड मिल जाएंगे जिसमें इमीडा क्लोरपीड, एसीटामीपीड, नीम पेस्टिसाइड काफी पोपुलार है कुछ अच्छे दवाईयों का लिंक आपको इसी वीडियो के डेस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे अगर आप इसके साथ किसी भी अच्छे भाईरुसाइड का प्रोयोक करते हैं तो आपको रिजल्ट अच्छा और जल्दी मिलता है क्यूंकि कभी कवार फसल में बार बार दवाईयों का प्रोयक्त करने के बाद भी वाट फ्लाइक कंट्रोल नहीं होते तब ये भाईरुसाइड अपना काम करते है दोस्तों ये जो दवाईय आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये एक भाईरुसाइड है यानि कि ये भाईरुस को रोकने का काम करते है ये दवाईय में पिछले पांस सालों से यूज कर रहा हूं और इसका कप्पी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है आप लोगों पता है कि जो भाईराल इंफेक्शन होता है जिस पोधे में इम्मुनिटी कम होता है उस पोधे में सबसे पहले एटेक होता है ये जो भाइरुसाइड आप देख रहे हैं इसमें आंटि भाइरल प्रोपोर्टी होने के कारण ये पोधे के इम्मुनिटी पावार को बढ़ाने के साथ साथ भाइरस को भी ब्लॉक कर देता है इस दवाई का प्रोयोग मैं अपने फसल में पांस सालों से करते आ रहा हूँ अगर आप इसका प्रोयोग सही समय पर करते हैं तो ये फसल में सभी तरह के भाइरल इन्फेक्शन को रोकने में सक्षम है कहने का मतलब इसका प्रिवेंटीव यूज करने से फसल में वाइरस के इनफेक्शन को ये आसानी से बचा देता है प्रिवेंटीव यूज में आप इसको फसल रोपाई करने के 10 से 15 दिन के अंदर पहला स्प्रेय ले सकते हैं और उसके 10 से 15 दिन बाद आप दूसरा स्प्रेय ले सकते हैं इस वाइरुसाइट के बारे में मैंने इस चैनल पर 3-4 वीडियो के माध्याम से काफी सारे इनफर्मेशन दे चुका हूँ उन सारे वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डेस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अब तक आप लोगों को ये बात आसानी से समझ में आ गया होगा कि भिंडी के फसल में येलो भेन मुजएक वाइरुस कंट्रोल करना मुश्किल नहीं है सबसे पहले सौकिंग इंसेक्ट यानि की रस्चूसक कीटो को नियंतरन करना है उसके बाद किसी भी अच्छे भाइरुसाइट का प्रोयोक करके हम फसल में किसी भी तरह के भाइरुस के बीमारी के संक्रमाण को हम रोक सकते हैं अगर आपके मन में इससे जुड़ी कोई सवाल या सुजाब है तो आप कमेंट के माध्यम से जरूर बता सकते हैं हम आपको रिप्लाइ करने की जरूर कोशिस करेंगे वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद